बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के मुखिया यानी प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस को इस समय अमेरिका का फुल सपोर्ट मिल रहा है, इसमें कोई भी शक नहीं। और वो हमें तब देखने को मिला जब प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस अमेरिका गए थे और वहाँ उनके साथ क्या-क्या हुआ वो हमने बारीकी से देखा। अब इसी अमेरिका के दम पर जोश में आया बांग्लादेश भारत को ही आंखें दिखा रहा है। अदानी ग्रुप ने जो बिजली बांग्लादेश को सप्लाई की है उसकी पेमेंट्स क्लियर करने के बजाय अब उल्टा बांग्लादेश ने भारत के ऊपर ही आरोप लगाते हुए भारत को ही धमकी देनी स्टार्ट कर दी है। ये तो हम सब जानते हैं कि बांग्लादेश को भारत को यानी अदानी ग्रुप को 7,200 करोड़ रुपए पे करने हैं, जिसकी डेडलाइन रखी गई है 7 नवंबर। हालांकि इतने पैसे बांग्लादेश के पास है भी नहीं कि वो इतने सारे पैसे एक साथ पे कर सके। ऐसे में बांग्लादेश ने क्या किया कि अदानी ग्रुप को पेमेंट्स क्लियर करने के बजाय उल्टा भारत और अदानी ग्रुप के ऊपर ही आरोप लगाने शुरू कर दिए। दरअसल शेख हसीना के जाने के बाद जब professor Mohammad Yunus Bangladesh interim government के हेड बने तो उन्होंने शेख हसीना सरकार के समय जो भी डील्स बांग्लादेश और भारत के बीच साइन हुई थी उन सबको रिव्यू करने के आदेश दे दिए। इसके लिए बाकायदा एक रिव्यू कमेटी का गठन भी किया गया, क्योंकि प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस का ये मानना है कि शेख हसीना ने प्राइम मिनिस्टर रहते हुए जो भी डील्स और अग्रीमेंट भारत के साथ साइन किए थे वे बेसिकली पूरी तरह से बांग्लादेश के हित में नहीं थे। ये डील्स तो बस भारत का आपसी फायदा निकालने के लिए की गई थी, बांग्लादेश को इससे लॉस ही हुआ है। इसलिए जो इन डील्स को लेकर टर्म्स एंड कंडीशन थी उन्हें फिर से रिव्यू किया जाए। अब जब बाकी डील्स को रिव्यू किया ही जा रहा था तो उसमें अदानी ग्रुप और बांग्लादेश पावर डेवलपमेंट बोर्ड का अग्रीमेंट भी शामिल था, जो कि साल 2017 में साइन हुआ था। और इसी अग्रीमेंट के तहत अदानी ग्रुप को 25 सालों तक बांग्लादेश को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने का कॉन्ट्रैक्ट मिला हुआ है। अब जो ये डील शेख हसीना गवर्नमेंट के टाइम साइन हुई थी, इसी को लेकर बांग्लादेश की सरकार की रिव्यू कमेटी ने भारत और अदानी ग्रुप के ऊपर काफी सारे आरोप लगाने शुरू किए हैं कि बांग्लादेश ने भारत के साथ जो ये डील की वो पूरी तरह से वन साइड डील थी, यानी एक तरफा डील थी जिसमें भारत और अदानी ग्रुप को ही फायदा पहुंचाए। इस डील में अदानी ग्रुप को ही बिना किसी कॉम्पिटिटिव बिडिंग के साथ अग्रीमेंट दिया गया था, यानी टेंडर निकालकर कोई बिडिंग प्रोसेस नहीं करवाई गई ताकि सबसे कम प्राइस वाले सप्लायर को ही चुना जा सके। इसके लिए शेख हसीना की सरकार ने संविधान में संशोधन करके जल्दबाजी में डील साइन की थी। अब इसके जवाब में अदानी ग्रुप ने यह कहा कि साल 2017 में जब ये डील साइन हुई थी उस समय बांग्लादेश में और कोई भी पावर प्लांट ऑपरेशनल नहीं था। आज बेशक वहां 2 से 3 पावर प्लांट ऑपरेशनल है, लेकिन उस समय बांग्लादेश की सरकार के पास और कोई विकल्प नहीं था और बिजली की काफी शॉर्टेज चल रही थी, इसलिए हमें वो कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था। अगला आरोप बांग्लादेश ने ये लगाया कि अदानी ग्रुप ने बांग्लादेश को सप्लाई की जाने वाली इलेक्ट्रिसिटी की कीमतें काफी ज्यादा बढ़ा दी है। अदानी ग्रुप बाकी पावर कंपनीज के मुकाबले बांग्लादेश को कोल के लिए ज्यादा चार्ज कर रहा है, बाकी कंपनीज 75 यूएस डॉलर और 80 यूएस डॉलर पर टन चार्ज कर रही है, जबकि अदानी ग्रुप छियानवे यूएस डॉलर पर टन के हिसाब से हमें चार्ज कर रही है, जो कि 15 से 20 परसेंट ज़्यादा है, जिस कारण बांग्लादेश को सप्लाई होने वाली इलेक्ट्रिसिटी की कीमतें काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है। डील में इस प्राइस इंडेक्स को रोकने के लिए ऐसा कोई अलग से सख्त प्रावधान भी नहीं है, जिस वजह से बांग्लादेश की सरकार का इलेक्ट्रिसिटी बिल लगातार बढ़ते जा रहा है और सरकार दबाव में आ रही है। इसके जवाब में अदानी ग्रुप ने यह कहा कि वो ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया के कोल प्राइस इंडेक्स के आधार पर ही उनको कोल प्राइस चार्ज कर रही है, जो कि इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक है, ना कि भारत के स्टैंडर्ड के मुताबिक। इसलिए कोल प्राइसेस के सारे आरोप पूरी तरह से बेसलेस है। तीसरा आरोप बांग्लादेश की सरकार ने यह लगाया कि अदानी ग्रुप बांग्लादेश की कंडीशन को समझ नहीं रहा और पेंडिंग पेमेंट्स को लेकर उनके ऊपर अनड्यू प्रेशर डाल रहा है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई आदि काट लेना या फिर पूरी बिजली ही काटने की धमकी देना, ये सब करके अदानी ग्रुप बांग्लादेश के साथ गलत कर रहा है। अब इसी को देखते हुए बांग्लादेश की रिव्यू टीम ने अदानी ग्रुप के साथ इस पावर परचेस अग्रीमेंट को ही पूरी तरह से कैंसिल करने की धमकी दी है और कहा है कि अगर अदानी ग्रुप बांग्लादेश को इसी तरह से ब्लैकमेल करता रहा तो उनके पास इस डील को भी कैंसिल करने का ऑप्शन मौजूद है। अब दोस्तों जाहिर सी बात है कि पानी जब बांग्लादेश के गले तक आ पहुंचा है तो वो चिल्लाएगा ही। अब देखते हैं कि बांग्लादेश 7 नवंबर से पहले पहले बाकी बकाया पेमेंट क्लियर करता है या फिर नहीं, और अगर नहीं करता तो अदानी ग्रुप बांग्लादेश की बिजली काट देती है या नहीं। इस पर अगर आपकी कुछ राय हो तो COMMENT करके बता सकते हैं। जय हिंद।